हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम लोग delhi deled entrance exam के लिए साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 34 क्वेश्चंस करने वाले हैं और आप लोग दोस्तों चेक कीजिएगा 34 में से कितने क्वेश्चंस का आंसर सही कर पाए आज के इस टेस्ट में। आप सभी स्टूडेंट अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, मानव रक्त किस प्रकार का होता है? अम्लीय होता है, क्षारीय होता है या उदासीन होता है? अम्लीय को इंग्लिश में एसिडिक कहते हैं, क्षारीय को इंग्लिश में अल्कलाइन कहते हैं और उदासीन को न्यूट्रल कहते हैं। तो गाइस मानव रक्त का जो पीएच मान होता है ना, ये होता है गाइस 7.4। अब जिस भी सॉल्यूशन का, जिस भी विलयन का पीएच मान सात से अधिक होता है वो क्षारीय प्रकृति का होता है, अल्कलाइन होता है। और जिस भी विलयन का पीएच मान सात से कम होता है वो एसिडिक होता है, अम्लीय होता है। तो रक्त का पीएच मान कितना है? 7.4। तो ये दोस्तों क्षारीय होता है, ठीक ना, ये होता है अल्कलाइन। आगे बढ़ते हैं, जीव और निर्जीव के बीच कड़ी, मतलब इनके बीच किस चीज का अंतर है? तो ये है दोस्तों वायरस है। जीव और निर्जीव के बीच कड़ी जो है ये है वायरस। आगे बढ़ते हैं, केंद्रक की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? दोस्तों केंद्रक को इंग्लिश में क्या कहते हैं? केंद्रक को न्यूक्लियस कहते हैं। तो इसकी जो खोज है ना, ये रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। न्यूक्लियस की खोज जो है ये रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि रॉबर्ट हुक ने किसकी खोज की थी, तो इन्होंने दोस्तों 1665 में मृत कोशिका की खोज की थी, सेल की खोज की थी। अगर आपसे पूछा जाए कि सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज किसने की थी, तो एंटोनी वॉन लीवेनहॉक आपको बताना है। एंटोनी वॉन लीवेन, लीवेनहॉक ने जीवित कोशिका की खोज की थी। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। डायस्टेज में एंजाइम किसका पाचन करता है? दोस्तों डायस्टेज में जो एंजाइम है ना, ये दोस्तों स्टार्च का पाचन करता है, स्टार्च का पाचन करता है। आगे बढ़ते हैं, पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य घटक क्या है? ये दोस्तों ये जो सीमेंट है ये बना होता है सिलिका चूना और एलुमिना का, सिलिका चूना और एलुमिना। त्रिआयामी थ्री डी में लेजर बीम की सहायता से छायाचित्र बनाने की विधि को क्या कहते हैं? थ्री डी में दोस्तों लेजर बीम की सहायता से जो इमेज बनाने की जो विधि होती है इसे होलोग्राफी कहा जाता है, इसे दोस्तों होलोग्राफी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूध का पीएच मान कितना होता है? दोस्तों दूध का पीएच मान 6.4 होता है। ये अम्लीय प्रकृति का होता है, एसिडिक होता है। दूध का पीएच मान 6.4 होता है। प्रकाश संश्लेषण फोटो, फोटोसिंथेसिस की क्रिया में ऑक्सीजन कहाँ से प्राप्त होती है? तो ऑक्सीजन दोस्तों जल से प्राप्त होती है। फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया में जो है ऑक्सीजन जल से प्राप्त होती है। पेलाग्रा ये इंग्लिश नाम है, ठीक ना, नामक रोग किसकी कमी से होता है? ये दोस्तों नियासिन की कमी से होती है, नियासिन की कमी से होती है, याद कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, किस विटामिन की कमी से जनन क्षमता क्षीण हो जाती है, कम हो जाती है? ये दोस्तों विटामिन ई की कमी से, दोस्तों विटामिन्स की कमी से होने वाले रोग को याद करने का एक मैंने बहुत ही शॉर्ट ट्रिक बनाया है। अगर आप इसे ध्यान से समझते हैं तो आप इसे इजीली याद कर सकते हैं। दोस्तों देखिए हमारा ट्रिक क्या कहता है, A R B B, C से स्कर्वी, डी से रिकेटस, विटामिन ई की कमी से बांझपन और विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता। सबसे पहले आप इस लय में जो है ना इसको याद कीजिए, A R B B, C से स्कर्वी, डी से रिकेटस, विटामिन ई की कमी से बांझपन और के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता। अब मैं आपको समझाता हूं कि हमारा ट्रिक कैसे बना है। देखो गाइस, विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, नाइट ब्लाइंडनेस होता है, ठीक ना। तो रा को मैंने आर से डिनोट कर दिया है, ठीक ना, रतौंधी को। विटामिन ए की कमी से रतौंधी, तो रा को मैंने आर से डिनोट कर दिया है। अब विटामिन बी की कमी से दोस्तों बेरी बेरी रोग होता है, तो मैंने बा को बी से डिनोट कर दिया है। सी से स्कर्वी होता है, तो इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया है, आप सा से डिनोट कर सकते हो। और विटामिन डी की कमी से रिकेटस होता है, तो मैंने रा को जो है आर से डिनोट कर दिया। और ई के ई की कमी से बांझपन, के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता। तो आप इसको इस तरीके से याद कर सकते हो, A R B B, C से स्कर्वी, डी से रिकेटस, विटामिन ई की कमी से बांझपन, के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता, ठीक ना। कितना आसान ट्रिक है। और एक और विटामिन है जिससे अक्सर एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व। देखिए दोस्तों विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है, तो एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है, तो विटामिन बी ट्वेल्व में, ठीक ना। इसका रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन, विटामिन बी ट्वेल्व का। अब दोस्तों इजीली आपको ट्रिक याद हो गया होगा। चलिए मैं आपसे पूछता हूं, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है, तो ट्रिक माइंड में रिमाइंड कीजिए, A R B B, C से स्कर्वी, डी से रिकेटस, विटामिन ई की कमी से बांझपन, के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता। विटामिन ए की कमी से ए आर रतौंधी, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी, सी की कमी से स्कर्वी, डी से रिकेटस, ठीक ना। विटामिन ई की कमी से बांझपन, के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता। इस तरीके से याद कर सकते हो। ट्रिप्सिन क्या है दोस्तों, ट्रिप्सिन जो है ये एक एंजाइम है। ट्रिप्सिन जो है ये एक एंजाइम होता है। देखिए ये आप प्यास लिख लीजिएगा, यहाँ पर गलत लिखा हुआ है। प्यास का केंद्र कहाँ स्थित होता है दोस्तों, प्यास का केंद्र, भूख का केंद्र, ये जो है हाइपोथैलेमस ग्रंथि में जो है स्थित होता है। और ये जो हाइपोथैलेमस ग्रंथि है ये दोस्तों हमारे ब्रेन में स्थित होता है। हमारे ब्रेन में तीन प्रकार की ग्रंथियां स्थित होती हैं और तीनों इंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं, ठीक है ना। हमारे शरीर में तीन प्रकार की ग्रंथियां हैं, एक एक्सोक्राइन है जिसे बहिर्स्रावी कहते हैं, दूसरा है इंडोक्राइन जो कि अंतःस्रावी ग्रंथि होती है, और तीसरा होता है मिक्स ग्लैंड, ठीक है ना, जो कि मिश्रित ग्रंथि होता है। तो ब्रेन में तीन ग्रंथियां, एक पिट्यूटरी है, हाइपोथैलेमस है और पीनियल ग्लैंड है, ठीक ना, याद कर लीजिएगा। अब दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सी ग्रंथि जो है ना हमारे शरीर में जो है तापमान को नियंत्रित करती है, तो ये दोस्तों हाइपोथैलेमस ग्रंथि, याद कर लीजिएगा। मरास्मस नामक रोग में में शरीर का कौन सा, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है। मरास्मस ये जो नाम है ये इंग्लिश का ही नाम है और मरास्मस रोग में दोस्तों शरीर का जो है ये मांसपेशियां जो है प्रभावित होती हैं, ठीक ना, मांसपेशियां कमजोर हो जाती है बिल्कुल। याद कर लीजिएगा, मरास्मस नामक रोग में जो है शरीर की मांसपेशियां प्रभावित होती है। क्वासियोरकर किसकी कमी से होता है? ये भी इंग्लिश नाम है दोस्तों। क्वासियोरकर जो है ना ये प्रोटीन की कमी से होने वाली डिजीज है, प्रोटीन की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोलियो किसके द्वारा होता है? दोस्तों पोलियो जो है ये वायरस के द्वारा होता है। पोलियो जो डिजीज है ये दोस्तों वायरस के द्वारा होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि पोलियो के टीके की खोज किसने की थी, तो ये दोस्तों जॉन सॉल्क ने, ये आपने पढ़े होंगे, जॉन सॉल्क ने पोलियो के टीके की खोज की थी। अगर आपसे पूछा जाए कि रेबीज रोधी टीके की खोज किसने की थी, तो आपको बताना है लुइस पाश्चर ने, लुइस पाश्चर ने। अगर आपसे पूछा जाए कि चेचक के टीके की खोज किसने की थी, तो चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से अस्थायी कण कौन सा है? तो जो अस्थायी कण है दोस्तों इसका नाम है अल्फा कण, ठीक ना। समस्थानिक परमाणुओं, समस्थानिक को इंग्लिश में दोस्तों आइसोटोप कहा जाता है। समस्थानिक परमाणुओं में प्रोटॉनों की संख्या दोस्तों समान होती, इक्वल होते हैं। प्रोटॉनों की संख्या जो है ये बराबर होते हैं। आगे बढ़ते हैं, किस रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ सबसे अधिक होती है? इसका सही आंसर होगा लाल रंग का जो प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य है ये सबसे अधिक होती है। और सबसे कम अगर पूछा जाए तो आपको बताना है बैगनी, ठीक ना। जिस जिस रंग का प्रकाश की तरंग दैर्ध्य जितना अधिक होगा उसे उतना दूर से हम देख सकते हैं। इंसुलिन एक हार्मोन है जो स्रावित होता है। देखिए अगर आपसे ग्रंथि पूछा जाए तो वैसे तो आपको बताना है दोस्तों पेनक्रियाज से, अग्नाशय ग्रंथि से इंसुलिन हार्मोन रिलीज होता है। बट गाइस अगर पेनक्रियाज ऑप्शन में ना दे रखा हो तब आपको बताना है लैंगरहैंस ग्रंथि से। कहने का मतलब ये है कि पेनक्रियाज में कई प्रकार की ग्रंथियां पाई जाती है, मतलब कि लैंगरहैंस की दीपिकाएं कोशिकाएं पाई जाती हैं, उसको ग्रंथि यहाँ पर नाम दिया गया है। तो ये लैंगरहैंस से जो है स्रावित होते हैं, रिलीज होता है। वैसे अगर ऑप्शन में लैंगरहैंस ना दे रखा हो तो पेनक्रियाज आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोनों में से एक आंसर सही होगा। आगे बढ़ते हैं, ट्यूबलाइट में सामान्यतः कौन सी गैस भरी होती है? तो ट्यूबलाइट में दोस्तों पारे, मरकरी की वाष्प और ऑर्गन गैस भरी होती है। पारे की वाष्प और ऑर्गन गैस भरी होती है। फलों के रख सॉरी फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? दोस्तों फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए सोडियम बेंजोएट अम्ल का प्रयोग किया जाता है। सोडियम बेंजोएट अम्ल का प्रयोग किया जाता है। आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला होता है? हमारे आंसुओं में दोस्तों जो पदार्थ घुला होता है इसका नाम है लाइसोजाइम एंजाइम। लाइसोजाइम एंजाइम ठीक है ना। एंजाइम क्या होते हैं दोस्तों? एंजाइम जो है ये दोस्तों प्रोटीन होते हैं, एंजाइम प्रोटीन होते हैं। लोहे में जंग लगती है तो इसमें कारण पूछा गया है, लोहे में जंग जो है ना किस कारण से लगती है? तो पानी एवं ऑक्सीजन की वजह से, पानी एवं ऑक्सीजन की वजह से। सूर्य से निरंतर ऊष्मा, ठीक ना, हीट व प्रकाश मिलने का कारण क्या है? आखिर सूर्य में आखिर कौन सी जो है अभिक्रिया होती है? तो इसमें दोस्तों इसका रीजन जो है ये है हाइड्रोजन का फ्यूजन होता है, ठीक ना, हाइड्रोजन का फ्यूजन होता है, यही रीजन है। I hope आप लोग समझे होंगे। निम्नलिखित में झूठा सोना कहलाता है, किसे झूठा सोना कहा जाता है? दोस्तों झूठा सोना जो है ये पायराइट्स को कहा जाता है, झूठा सोना पायराइट्स को कहा जाता है। ऑस्टियोमेलेशिया नामक रोग में शरीर का कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? इंग्लिश नाम है ये। तो इसमें दोस्तों शरीर का हमारा जो है कंकाल तंत्र प्रभावित होता है, कंकाल तंत्र प्रभावित होता है। आप लोग दोस्तों प्लीज कमेंट बॉक्स में आप लोग स्कोर जरूर बताइएगा। हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम मतलब उत्तरदायी रिस्पॉन्सिबल है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा एमाइलेज एंजाइम, कार्बोहाइड्रेट के पाचन में सहायक है, जिम्मेदार है। याद कर लीजिएगा दोस्तों एमाइलेज एंजाइम। आगे बढ़ते हैं, हरित क्रांति की सफलता के लिए आवश्यक नहीं है, हरित क्रांति की सफलता के लिए क्या आवश्यक नहीं है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा मशीनीकरण, ये आवश्यक नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, औषधि जो दर्द दूर कर, करती है इसको क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है दोस्तों एनाल्जेसिक, एनाल्जेसिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? हमारे शरीर की दोस्तों सबसे छोटी हड्डी का नाम है स्टेप्स, या स्टेपिस भी इसको कहते हैं। ये हमारे कान में स्थित होता है। और मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी हड्डी पूछा जाए तो फीमर, जो कि जांघ की हड्डी होती है। याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, श्यानता, इसे इंग्लिश में विस्कोसिटी कहा जाता है, ठीक ना, विस्कोसिटी कहा जाता है, का एसआई मात्रा किसके समतुल्य होता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा पॉइज के 9.7 गुने के समतुल्य होता है, या कह सकते हो बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोयाबीन में निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? दोस्तों सोयाबीन में गिलसीनिन प्रोटीन पाया जाता है, गिलसीनिन प्रोटीन पाया जाता है। कुकिंग गैस निम्नलिखित का मिश्रण होता है, किसका मिश्रण होता है? तो जो कुकिंग गैस है दोस्तों ये मिश्रण होता है ब्यूटेन व प्रोपेन का। अब कुकिंग गैस किसे कहा जाता है ये भी पता होना चाहिए। तो एलपीजी, लिक्विड पेट्रोलियम गैस को, एलपीजी को दोस्तों कुकिंग गैस के नाम से भी जाना जाता है। और एलपीजी ब्यूटेन व प्रोटीन सॉरी प्रोपेन का मिश्रण होता है। सो thank you दोस्तों, आज की इस वीडियो में यहीं तक, और नेक्स्ट क्लास में और भी मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाऊंगा। अगर आप।